niger का सैन्य शासन बेखौफ। ECOWAS की चेतावनी का कोई असर नहीं। niger के खिलाफ गुस्सा है चरम पर। कई देशों की सेनाएँ स्टैंड बाय मोड पर। niger में युद्ध बस एक कदम दूर। niger राष्ट्रपति बजौम को 26 जुलाई को सत्ता से हटाने के बाद अफ्रीकी नाइजर का भविष्य अधर में लटका हुआ है। जैसे जैसे एक एक दिन आगे बढ़ रहा है, मामला सुलझने के बजाय ऐसा लग रहा है जैसे युद्ध के हालात न बन जाएँ। niger में जो कुछ चल रहा है, इससे ECOWAS बहुत नाराज है। ECOWAS अफ्रीकी देशों का वो ग्रुप है जो इस देश में एक दूसरे के बीच तालमेल बनाने का काम करता है। niger में हुए तख्ता पलट को लेकर इस ग्रुप की दूसरी मीटिंग Abuja में हुई है, जिसमें यह तय हुआ है कि अगर जरूरत पड़ी तो niger में सेना भेजी जाएगी। अफ्रीकी देश niger में हुए तख्ता पलट से सख्त नाराज है। Abuja मीटिंग के बाद नाइजीरिया के राष्ट्रपति बोला तिनुबू ने कहा कि अगर ये हम नहीं करेंगे तो हमारे लिए कोई भी दूसरा खड़ा नहीं होगा। हमें अपने कमिटमेंट पर कायम रहना होगा, तभी niger में लोकतांत्रिक स्थिरता लाई जा सकती है। इसी मीटिंग में सेना को स्टैंड बाय पर रखने का प्रस्ताव पास हुआ है ताकि niger में संवैधानिक व्यवस्था को फिर से कायम किया जा सके। आपको बता दें कि niger में जो सैन्य शासन वर्तमान में है, उनकी ताकत को भी कम नहीं आंका जा सकता। भले ही अमेरिका और फ्रांस सहित ECOWAS के देश इसके खिलाफ हों, लेकिन niger का सैन्य शासन टक्कर लेने के लिए पूरी तरह से तत्पर दिख रहा है। इससे पहले भी ECOWAS की तरफ से चेतावनी दी गई थी कि अगर राष्ट्रपति मोहम्मद बजौम को बहाल नहीं किया गया तो वो ताकत का इस्तेमाल कर सकता है। इस चेतावनी को सैन्य तानाशाह ने नजरअंदाज कर दिया था। यहां तक कि चेतावनी के जवाब में सैन्य शासन के प्रवक्ता ने कहा था कि niger के सशस्त्र बल देश की रक्षा के लिए तैयार हैं। niger के पड़ोसी देशों माली और बुर्किना फासो में भी सैन्य सरकारें हैं। यहां भी सैन्य शासकों ने तख्ता पलट के जरिए सत्ता पाई है। इनका भी समर्थन niger सैन्य शासन को है। जब ECOWAS ने यह चेतावनी दी थी, तब माली और बुर्किना फासो की तरफ से कहा गया कि अगर niger में सैन्य दखल होता है तो इसे उनके देशों पर भी युद्ध की घोषणा माना जाएगा। niger खौफ में कहीं से नहीं दिख रहा, बल्कि दो दो हाथ करने की मुद्रा में नजर आ रहा है।
उसने अपने पड़ोसियों के सैन्य हस्तक्षेप के खतरे के चलते देश के हवाई क्षेत्र को ही बंद कर दिया है। इधर फ्रांस और अमेरिका भी चाह रहे हैं कि नाइजर में जल्द से जल्द पुरानी सरकार बहाल हो जाए। फ्रांस की नजर से देखें तो नाइजर में सैन्य शासन ने फ्रांस आर्मी के साथ अपने वर्षों पुराने संबंधों को खत्म कर दिया है। नाइजर में फ्रांस के 1500 सैन्यकर्मी हैं, जहां से वो आतंकवाद विरोधी गतिविधियों पर कंट्रोल करने का अभियान चला रहा था। फ्रांस के साथ अमेरिका भी अन्य यूरोपीय सहयोगी देशों के साथ मिलकर नाइजर में 2500 से ज्यादा सैनिकों की तैनाती कर रखी है। इस तख्ता पलट के बाद अब ये सब अधर में लटकता दिख रहा है। खैर, फिलहाल जो हालात सामने हैं उसमें तो ऐसा नहीं लग रहा है कि नाइजर शासन कहीं से नरम पड़ता दिख रहा हो। पश्चिम अफ्रीकी देशों के संगठन ECOWAS ने नाइजर में लोकतंत्र बहाल करने के लिए सेना तैयार करने की बात तो कह दी है, लेकिन अभी तक उनकी ओर से इसके लिए कोई तय समय सीमा नहीं दी गई है। अब देखते हैं कि नाइजर के सैन्य शासन का अगला कदम क्या होता है।